हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका रेप्लिका World में। तो आज हम करने वाले हैं कुछ previous year questions for DSSSB TGT Natural Science। और ये जो क्वेश्चंस हैं ये 2018 के पेपर से हैं, शिफ्ट सेकंड से। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, Parkinson's disease affects which of the following organ in human beings. Parkinson's disease किस ऑर्गन से रिलेटेड है ह्यूमन बींग्स में? लंग, here, brain या फिर किडनी। तो ये चीज़ मैं बताई कि पार्किंसन डिजीज़ जो है वो ब्रेन से रिलेटेड डिसऑर्डर है, तो इसीलिए इसका आंसर होगा ब्रेन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Which of the following hormone is release during parturition in female, uh, human beings. Human beings में फीमेल्स के अंदर जब चाइल्ड बर्थ होता है तो उस टाइम पे कौन सा हार्मोन रिलीज होता है? प्रोलैक्टिन, ऑक्सीटोसिन, ग्लूकागन या फिर एस्ट्रोजन। तो जो इसका आंसर है आपको पता ही है ऑक्सीटोसिन, because oxytocin he child birth के लिए रिस्पॉन्सिबल हार्मोन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following cranial nerve innervates the tongue. कौन सी क्रेनियल नर्व होती है जो टंग को इनर्वेट करती है? चार ऑप्शंस हैं, टेंथ, थर्ड, फिफ्थ या फिर नाइन्थ। तो जो इसका आंसर है वो है नाइन्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। In genetic code the codon G U G codes for which amino acid. G U G code जो है वो, कोडोन जो है वो किस अमीनो एसिड को कोड करता है? We have four options, glycine, valine, lysine या फिर मिथियोनिन। तो इसका आंसर है वेलिन। अब आप सोच रहे होंगे कि कोडोन तो सिक्सटी फोर कोडोन्स होते हैं, जिसमें सिक्सटी फोर जो होते हैं वो अमीनो एसिड्स को कोड करते हैं, तो क्या हमें सब याद करने पड़ेंगे? सब याद करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे जी यू जी का जिक्र इसलिए आया क्योंकि जी यू जी जो होता है वो उसके कोडोन के बारे में आपने, अ, मेंडेलियन डिसऑर्डर्स में भी सुना होगा, है ना। तो जो, अ, हीमोफीलिया नाम की डिजीज़ होती है उसमें इसका जिक्र आता है, तो इसीलिए उस रेफरेंस से यहाँ पे पूछा गया है क्योंकि ये इम्पोर्टेंट है, बाकी सभी के बारे में नहीं पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the hair pin like structure which is a part of nephron is. Hair pin like structure जो होता है, जो नेफ्रॉन का पार्ट होता है, उसको क्या बोलते हैं? Loop of Henle, proximal tubule, collecting tubule या फिर डिस्टल ट्यूब्यूल। तो आपको पता ही है कि hair pin loop like structure nephron में कौन सा होता है? Loop of Henle. Next question है, which of the following statement is false about certain phenomena in plants. Plants के बारे में कुछ फिनोमिना के बारे में यहाँ पे कहा गया है, उसमें से, अ, फॉल्स स्टेटमेंट कौन सी है? पहला है कि अपवर्ड ग्रोथ जो होती है प्लांट की रूट्स की वो पॉजिटिव जियोट्रॉपिज्म को दर्शाती है। फिर है कि रेस्पिरेशन से सी ओ टू ऐड होता है एटमॉस्फेयर में, फोटोसिंथेसिस से ऑक्सीजन ऐड होता है, और जो अपवर्ड ग्रोथ होती है प्लांट के शूट की वो नेगेटिव जियोट्रॉपिज्म को शो करती है। तो, अ, फॉल्स कौन सा है? तो फर्स्ट वाला ही फॉल्स है अगर आप ध्यान से पढ़ें। इसमें कहा गया कि अगर रूट अपवर्ड की तरफ ग्रो करेंगे तो वो पॉजिटिव जियोट्रॉपिज्म होगा। नहीं, पॉजिटिव जियोट्रॉपिज्म तो तभी होगा जब अर्थ की साइड ग्रो करेंगे, सॉइल की साइड ग्रो करेंगे, है ना, तो इसलिए ये गलत होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है रीजनरेशन के बारे में। Regeneration is seen in which of the following organisms. कौन से ऑर्गेनिज्म में रीजनरेशन देखने को मिलता है? एस्कैरिस, अमीबा, हाइड्रा या फिर प्लेनेरिया। तो आप जानते हैं कि रीजनरेशन के लिए कौन सा ऑर्गेनिज्म फेमस है? प्लेनेरिया। अगर प्लेनेरिया की बॉडी को बहुत सारे पार्ट्स में कट कर दिया जाता है या फिर वो एक्सीडेंटली कट हो जाता है तो उतने ही जो पार्ट्स होते हैं वो प्लेनेरिया में बदल जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर उसकी बॉडी तीन पार्ट्स में कट हो जाती है, डिवाइड हो जाती है, ब्रेक हो जाती है, तो तीन प्लेनेरिया बन जाएंगे। तो यहाँ से रीजनरेशन की प्रोसेस के बारे में हमें पता चलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ये जो मिलर और यूरे का एक्सपेरिमेंट था, ये कौन सी चीज़, कौन से इनमें से कौन सी चीज़ से रिलेटेड था? टेक्सोनॉमी, जेनेटिक्स, एनाटॉमी या फिर इवोल्यूशन। तो हमें पता है कि हमने मिलर का एक्सपेरिमेंट इवोल्यूशन वाले चैप्टर में पढ़ा है इन क्लास ट्वेल्थ, है ना। तो इसका आंसर है इवोल्यूशन। नेक्स्ट पे चलता है, which of the following blood vessel supply the blood to the liver. इनमें से कौन सी ब्लड वेसल्स होती है जो कि ब्लड को लिवर तक सप्लाई करती है? Pulmonary artery, hepatic arteries, coronary artery या फिर कैरोटिड आर्टरी। तो नाम से पता चल रहा है हिपैटिक आर्टरी। लिवर से रिलेटेड जो भी बात है वो हिपैटिक से हम शो करते हैं। तो हिपैटिक आर्टरीज ही लिवर में ब्लड जो है सप्लाई करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the approximate total number of nucleosides in a human genome. Human genome में टोटल कितने न्यूक्लियोसाइड्स होते हैं? Three billion, one billion, three million है टेन मिलियन। तो मैक्सिमम है इसमें थ्री बिलियन, तो इसका आंसर भी है थ्री बिलियन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है itai itai disease is cause due to which of the following pollutant. Itai itai disease कौन से पॉल्यूटेंट से होती है? लेड, कैडमियम, सिल्वर या फिर मरकरी। तो जो इसका आंसर है वो है कैडमियम। अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट बात है कि जितने भी हार्ड, जितने भी हमारे ये मेटल्स हैं, हैवी मेटल्स हैं, जैसे कि कैडमियम, मरकरी, लेड, ये सब, इनसे जो डिजीज़ होती है वो हमें याद होनी चाहिए कि कौन सी से होने वाली डिजीज़ को क्या बोलते हैं ना। जैसे मरकरी से जो डिजीज़ होती है उसको मीनामाटा डिजीज़ बोलते हैं, कैडमियम से इटाई इटाई डिजीज़ होते हैं। तो ये सब याद होने चाहिए हैवी मेटल्स की जो डिजीजेज हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे कब आता है? Fifth of January, fifth June, third March या फिर फिफ्टीन अक्टूबर। तो इसका आंसर है थर्ड मार्च। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, Where was the C O P twenty three of U U N F C C held in दो हज़ार सत्रह? दो हज़ार सत्रह में ये जो C O P twenty three of U N F C C की जो uh, बैठक थी या जो भी ये समिट था, ये कहाँ पे हुआ था? इंडिया में, यूएसए में या फ्रांस में या फिर जर्मनी में? तो ये हुआ था हमारा जर्मनी में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the maintenance of equilibrium in an ecosystem is known as. Equilibrium maintain रखना इकोसिस्टम, इस प्रोसेस को क्या कहा जाता है? Ecological balance, ecosphere, ecological niche या फिर इकोटोन। तो हमें पता है इसका आंसर होगा ecological balance, because ecosphere, ecological niche और इकोटोन के अपनी मीनिंग है, उसका मतलब ये नहीं है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि what where are the headquarters for International Union for Conservation of Nature and Natural Resources यानी कि I U C N located. I U C N के जो हेडक्वार्टर्स हैं वो कहाँ पे हैं? तो इसका आंसर है स्विट्ज़रलैंड, ठीक है, स्विट्ज़रलैंड में इसके हेडक्वार्टर्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, टोनोप्लास्ट एक मेम्ब्रेन होती है, वो सेल की कौन सी ऑर्गेनेल को सराउंड करती है? राइबोसोम, प्लास्टिड, वैक्यूल या फिर लाइसोसोम। तो आपने पढ़ा ही है कि टोनोप्लास्ट जो है वो वैक्यूल की मेम्ब्रेन को कहा जाता है, तो टोनोप्लास्ट जो है वो वैक्यूल की मेम्ब्रेन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 17, which of the following is a conventional source of energy. इनमें से कौन एक कन्वेंशनल सोर्स है एनर्जी की, ठीक है, यानी कि जो बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है और वो जो कि काफ़ी समय से इस्तेमाल किया जा रहा है, बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है और रिन्यूएबल नहीं है एक तरीके से, है ना। तो इसमें हमारे तीन चार ऑप्शन, चार ऑप्शन है, विंड, सनलाइट, एलपीजी या टाइड। तो इसका आंसर है एलपीजी। एलपीजी को हम कन्वेंशनल यूज़ कर रहे हैं, मतलब कि हमेशा से यूज़ करते आ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following ecological pyramid is always upright. कौन सा इकोलॉजिकल पिरामिड हमेशा अपराइट होता है? Pyramid of biomass, pyramid of energy, pyramid of number या पिरामिड ऑफ डिट्रियोवर्ड्स, डेट्रीवोर्स। तो पिरामिड ऑफ एनर्जी हमेशा अपराइट होता है, कभी भी वो उल्टा नहीं हो सकता, हमेशा अपराइट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following global convention was formed to regulate the import and export of hazardous chemicals. इनमें से कौन सा ग्लोबल कन्वेंशन रेगुलेट करता है the import and export of hazardous chemical उसको? तो Montreal protocol, Tokyo convention, Kyoto protocol या फिर रोटरडैम कन्वेंशन। तो इसका आंसर है रोटरडैम कन्वेंशन, यानी कि ऑप्शन 4। ओके, सो इसमें हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is example of mutualism. Mutualism का एग्जाम्पल कौन सा है? Branchials and whales, orchids and large trees, algae and fungi, फिर सी एनिमल एंड क्रैब। तो ये जो बाकी हैं ये भी एक रिलेशनशिप को डिनोट करते हैं, बट हमारे से म्यूचुअलिज्म पूछा है, मतलब वो रिलेशनशिप जिसमें दोनों का फ़ायदा हो, है ना। तो वो तो एल्गी और फंजाई ही हैं, और एल्गी और फंजाई के म्यूचुअल रिलेशनशिप को क्या बोलते हैं? लाइकेंस। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि इनमें से कौन सी डिजीज़ है जो कि कंटामिनेटेड वाटर पीने से हो जाती है? टाइफाइड, टीबी, एचआईवी या लेप्रोसी। तो हमें पता है टाइफाइड ही वो डिजीज़ है जो कि गंदे पानी से हो सकती है, गंदा पानी पीने से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इकॉर्निया के बारे में। इकॉर्निया को हम किस में क्लासीफाई करेंगे? जीरोफाइट्स, एपीफाइट्स, हेलोफाइट्स या हाइड्रोफाइट्स। तो इकॉर्निया जिसको हम समुद्र सोक भी कहते हैं ना, और टेरर ऑफ बंगाल भी कहते हैं, वो क्या है? हाइड्रोफाइट है, एक पानी में मिलने वाला पौधा है। फिर है Babesia divergens in cattle is transmitted through which of the following. Babesia divergens cattle में किसके थ्रू ट्रांसमिट होता है? ठीक है, तो चार ऑप्शन है मॉस्किटो, हाउस फ्लाई, पिग्स या फिर टिक्स। तो इसका आंसर है टिक्स। ठीक है, टिक्स के बारे में आपको पता ही होगा, जो कैटल्स का खून चूसती हैं, आपको पता ही होगा टिक्स के बारे में, छोटी-छोटी होती हैं।
तो उससे ये डिजीज़ फैलती है। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है आज के लिए, which of the following is a primary consumer in an aquatic food chain. Aquatic food chain में प्राइमरी कंज्यूमर कौन होता है? ध्यान से देखना, आप इसको प्राइमरी कंज्यूमर पूछा है, कभी आप प्रोड्यूसर सोचे, कई बार हम कंफ्यूज हो जाते हैं ना। प्राइमरी कंज्यूमर कौन सा होगा एक्वेटिक फूड चेन में? एल्गी, फाइटोप्लैंक्टन, जू प्लैंक्टन या फिर शार्क्स। तो इसका जो आंसर है आपको पता ही है कि एक्वेटिक फूड चेन स्टार्ट होते हैं फाइटोप्लैंक्टन से। फाइटोप्लैंक्टन्स प्रोड्यूसर्स होते हैं। फाइटोप्लैंक्टन्स को कंज्यूम कौन करता है पहले? जू प्लैंक्टन्स। तो जू प्लैंक्टन्स प्राइमरी कंज्यूमर्स होंगे, तो इसका आंसर होगा जू प्लैंक्टन। तो ये हमारे क्वेश्चंस थे आज के लिए। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। I hope कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर ये क्वेश्चंस आपके लिए हेल्पफुल रहे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, रेप्लिका World को सब्सक्राइब करना मत भूलना।